अस्सलाम वालीकुम दोस्तों आदा मेरे नाम दुरगा आप लोग का मेरे यूटीब चैनल किट्टी कुड़ी में स्वागर है तो आज की रियक्शन वीडियो हने वाले कुरान प्यारण 26 का सेकिन पर तो चले सुनते फिल करते तो चले वीडियो स्टार्ट करते लेकिन उससे पहले आप लोग मेरे चैनल पर नहीं है तो आप लोग मेरे चैनल को सबस्ट्राइब लाइक शेयर करना मत बुलना बेल आइकन पर क्लिक कर देना जिससे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेसन आपको सबसे पहले मिल सकेस्टों डोंट वेसिंग एनी टाम लेस केट व लाओ और तुम ही गालिब रहोगे और अल्लह तुम्हारे साथ है वो हर्गिस तुम्हारे आमाल को कम और जाया नहीं करेगा दुनिया की जिन्दगी तो महद खेल और तमाशा है और अगर तुम एमान लाओगे और परेजगारी करोगे तो अल्लह तुमको तुमारा अज्र देगा और तुमसे तुम्हारे माल तलब नहीं करेगा अगर वो तुमसे माल तलब करे फिर तुम्हें तंग करे तो तुम बुखल करने लगो और वो बुखल तुम्हारे कीने जाहिर करके रहे देखो तुम वो लोग हो कि अल्ला की रामे खर्श करने के लिए बुलाए जाते हो तो तुम में ऐसे शक्स भी हैं जो बुखल करने लगते हैं और जो बुखल करता है अपने आप से बुखल करता है और अल्ला बेनियाज है और तुम मोहताज और अगर तुम फिर जाओगे तो वो तुम्हारी जगा और लोगों को ले आएगा फिर वो तुम्हारी तरह के न शुरू अल्ला का नाम लेकर जो बड़ा महरबान नहायत रह्म वाला है। शुरू अल्ला का नाम लेकर जो बड़ा महरबान नहायत रह्म वाला है। उनी पर बुरे हादसे वाके हों और अल्ला उन पर गुस्से हुआ और उन पर लानत की और उनके लिए दोजख तयार की और वो बुरी जगा है। और आस्मानों और जमीन के लशकर अल्ला ही के हैं और अल्ला गालिब है हिक्मत वाला है। नबी हमने तुमको एहवाल बताने वाला और खुशखबरी सुनाने वाला और खबरदार करने वाला बना कर भेजा है। ताके मुसल्मानों तुम लोग अल्ला पर और उसके पेगंबर पर इमान रखो और उसकी मदद करो और उसकी ताजीन करो और सुबह शाम उसकी तजबीर करते रहो। आई नबी जो लोग तुमसे बैयत करती हम वो दरहकीकत अल्ला से बैयत करती हैं, अल्ला का हाथ il के वो तोड़ें तो अहद तोड़ने का नुक्सान उसी को है, और जो उस बात को जिसका उसने अल्ला से एहद किया है पूरा करे तो वो उसे अंकरीब अजर-ई-अजीम देग ये लोग अपनी जबान से वो बात कहते हैं जो इनके दिल में नहीं है कह दो कि अगर अगर अल्लह तुम लोगों को नुकसान पहुँचाना चाहे या तुम्हें फाइदा पहुँचाने का इरादा फरमाए तो कौन है जो उसके सामने तुमारे लिए किसी बात का कुछ इक्तियार रखे कोई नहीं बलके जो कुछ तुम करते हो अल्लह उससे वाकिफ है बात ये है कि तुम लोग ये समझ बैठे थे कि पैगंबर और मौमिन अपने एहल और आयाल में कभी लोट कर आने ही के नहीं और यही बात तुमारे दिलों को अच्छी मालूम हुई और इसी वज़ा से तुमने बुरे बुरे ख्याल किये और आखिर कार तुम हलाकत में पड़ गए और जो शक्स अल्लह पर और उसके पैगंबर पर इमान न लाए तो हम ने ऐसे काफिरों के लिए आग तैयार कर रखी है और आस्मानों और जमीन की हुकूमत अल्लह ही की है वो जिसे चाहे बख्षे और जिसे चाहे सजा दे और अल्लह बख्षने वारा है महरबान है जब तुम लोग माल गनीमत लेने चलोगे तो जो लोग पीछे रह गए थे वो कहेंगे हमें भी अजाज़त दीजे कि आपके साथ चले ये चाहते हैं कि अल्लह के कौल को बदल दे कह दो कि तुम हर्गिस हमारे साथ नहीं चल सकते इसी तरह अल्लह ने पहले से फर्मा दिया है फिर कहेंगे नई तुम तो हमसे हसत करते हो बात ये है कि ये लोग समझते ही नहीं मगर बहुत कम ए नभी जो गमार पीछे रह गए थे उनसे कह दो कि तुम जल्द एक सकत जंग्जू कोम के साथ जंग के लिए बलाए जाओगे उनसे तुम या तो जंग करते रहोगे या वो हार मान लेंगे अगर तुम हुक्म मानोगे तो अल्लह तुमको अच्छा बदला देगा और अगर मू फेर लोगे जैसे पहली दफ़ा फेरा था तो वो तुमको बड़ी तकलीफ की सजा देगा ना तो अंधे पर सकती है सफर जंग से पीछे रह जाने में और ना लंगडे पर और ना बीमार पर सकती है और जो शख्स अल्लह और उसके पैगंबर के फर्मान पर चलेगा अल्लह उसको बहिस्तों में दाखिल करेगा जिनके नीचे नहरे बह रही हैं और जो रूगरदानी करेगा वो उसे दर्दनाक अजाब देगा ऐ पैगंबर जब मुमिन तुमसे उस तरक्त के नीचे बैयात कर रहे थे तो अल्लह उनसे खुश हुआ और जो सिद्क औ खुलूस उनके दिलों में था वो उसने मारूम कर लिया तो उन पर तसकीन नाजल फरमाई और उन्हें जल्द फता इनायत की और बहुत सी खनीमतें वो आएंद़ भी हासल करेंगे और अल्लह गालिब है हिक्मत वाला है अल्लह में तुमसे बहुत सी खनीमतों का वादा फरमाया है कि तुम उनकों हासल करोगे फिर उसने ये खनीमत तुमें जल्दी से दिलबा दी और लोगों के हाथ तुम से रोग दीए गरज ये थी कि ये मुमिनों के लिए अल्ला की खुद्टर्त का नमूना बन जाए और वो तुम को सीधे रस्ते पर चलाए और कुछ और गनीमतें देगा जिन पर तुम गुद्टर्त नहीं रखते और वो ल्लाही की قدرت में हैं और अर अगर तुम से काफिर लड़ते to वो पीट फ्हेर कर भाग जाते फिर वो किसी को नदोस्त पाते और ना मददगार यही अललह की आदत है जो पहले से चली आती है और तुम अललह की आदत में कभी तबदीली नपाओगे और वही तो है जिसने तुम को इन काफिरों पर फतायाप करने के बाद सरहद मक्का में उनके हाथ तुम से और तुमारे हाथ उन से रोग दिये और जो कुछ तुम करते हो अल्लह उसको देख रहा है ये वोही लोग हैं जिनोंने कुफर किया और तुमको मस्जिद हराम से रोग दिया और गुर्बानियों को भी कि अपनी जगा पहुँचने से रुकी रहें और अगर ऐसे मुसलमान मर्द और मुसलमान ओरतें नहोती ही जिनको तुम जानते नते हैं कि अगर तुम नको पामाल कर देते तो तुमको उनकी तर क्षबरी में नकसान पहुच जाता तो भी तुम्हारे हाट फता रहती मगर ताखीर इसलिए हुई कि अल्ला अपनी रहमत में जिसको चाहे दाखिल कर ले और अगर दोनों फरीक अलग-अलग हो जाते तो जो उनमें काफिर थे उनको हम दुख देने वाला अजाब देते जब काफिरों ने अपने दिलों में जिद की और जिद भी जाहिलियत की तो अल्ला ने अपने पैगंबर और मौमिनों पर अपनी तरफ से तस्की नाजिन फरमाई और उनको परहिजगारी की बात पर काएम रखा और वो इसी के मुस्ताहिक और एहल थे और अल्ला हर चीज से खबरदार है बेशक अल्ला ने अपने पैगंबर को सच्चा और सही खाफ दिखाया था कि तुम इन्शालला मस्जिद हराम में अपने सर मुढ़ा कर या अपने बाल तरश्वा कर अमन और अमान से दाखिल होगे और किसी तरह का खौफ न करोगे जो बात तुम नहीं जानते थे अल्ला को मालूम थी सो उसने उस से पहले ही जल्द एक फता अता फरमाई वही तो है जिसने अपने पैगंबर को हिदायत की किताब और दीन हक दे कर भेजा ताके उसको तमाम दीनों पर गालिब करे सक्त हैं और आपस में रहम दिल एदेखने वाले तो उनको देखता है कि अल्ला के आगे जुके हुए सर बसुजूद हैं और अल्ला का फजल और उसकी खुशनूदी तलब कर रही हैं कसरत सुजूद की असर से उनकी पेशानियों पर निशान पड़े हुए हैं उनके यही औसाफ तौरात में हैं और यही औसाफ इंजील में वो गोया एक खेती हैं जिसने पहले जमीन से अपनी सुई निकाली फिर उसको मजबूत किया फिर मोटी हुई और फिर अपने तने पर सीधी खड़ी हो गई और लगी खेती वालों को खुश करने ताके काफिरों का जी जलाए जो लोग उनमें से इमान लाए और नेक अमल करते रहे उन से अल्ला ने गुनाहों की बखशिश और अजर अजीम का वादा किया है मौमिनों किसी बात के जवाब में अल्ला और उसके रसूल से पहले न बोल उठा करो और अल्ला से डरते रहो बेशक अल्ला सुनता है जानता है ऐ एले एमान अपनी आवाजें पेगंबर सल्लाह अल्येवाली वालिवसल्म की आवास से उची न करो और जस तरह आपस में एक दूसरे से जोर से बोलते हो उसी तरह उनके रूबरू जोर से न बोला करो उनके लिए बख्शिश और अजर आजीम है आई नभी सल्लेलाहु आलेहु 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 वसल्म जो लोग तुमको हुजरों के बाहर से आवाज देती हैं उनमें अक्सर बेयकल है और अगर वो सब्र किये रहते यहां तक के तुम खुद निकल कर उनके पास आते तो यह उनके लिए बेहतर होता और अल्ला तो बख्शने वाला है महरबान है मुमिनों अगर कोई गुनागार तुमारे पास कोई खबर लेकर आए तो खूब तहकीक कर लिया करो ऐसा नहो किसी कौम को नादानी से नुकसान पहुँचा दो फिर तुम को अपने किये पर नादिम होना पड़े और जान रखो कि तुम में अल्ला के पेगंबर अगर बहुत सी बातों में वो तुमारा कहा मान लिया करें तो तुम मुश्किल में पढ़ जाओ लेकिन आल्ला घेर एमान को अजीज बना दिया और इसको तुम्हारे दिलों में सजा दिया और कुफर और गुनाष और नाफर्मानी से तुम को बेजार कर दिया यही लोग राहे हिदायत पर हैं यानि अल्ला के फजल और एहसान से और अल्ला जानने वाला है यहां तक कि वो अल्ला के हुक्म के तरफ रुजू लाए पस जब वो रुजू लाए तो दोनों फरीक में अदल के साथ सुला करा दो और इनसाफ से काम लो कि अल्ला इनसाफ करने वालों को पसंद फरमाता है मुमिन तो आपस में भाई भाई हैं तो अपने दो भाईयों में सुला करा दिया करो और अल्ला से डरते रहो ताके तुम पर रह्मत की जाए मुमिनों मर्द मर्दों से तमस्खुर न करें मुम्किन है कि वो लोग जिनका मजाग उडाया जा रहा है इनसे बहतर हो और ना ओुरतें और जिनका मजाग उडा रही हैं इनसे अच्छी हो और अपनों को आपस में एब न लगाओ और न एक दूसरे का बुरा नाम रखो एमान लाने केपाद बुरा नाम रखना गुना है और जो लोग तूबा ना करें वो जालिम है ए आहल एमान, बहुत गुमान करने से परहिस करो कि बा序श गुमान गुना है और एक दूसरे के हाल का तधस्स ना किया करो और न तुम मेंसे कोई किसी की गीबत करे क्या तुम मेंसे कोई इस बात को पसंद करेगा कि अपने मरे हुए भाई का गोश्ट खाए उससे तो तुम जरूर नफरत करोगे तो गीबत न करो और अल्लह का डर रखो बेशक अल्लह तूबा कुबूल करने वाला है महर्बान है लोगो हमने तुम को एक मर्द और एक औरत से पैदा किया और तुम्हारी कौमें और कबीले बनाए ताके एक दूसरे को शनाफ्त करो बेशक अल्लह के नजदीक तुम में ज्यादा इजदत वाला वो है जो ज्यादा परहिजगार है बेशक अल्लह सब कुछ जानने वाला है सबसे खबरदार है दिहादी कहते हैं कि हम एमान ले आए कैदो कि तुम्हें एमान नहीं लाए बलके यू कहो कि हम इसलाम लाए है और इमान तो अभी तुम्हारे दिलों में दाखिल ही नहीं हुआ और अगर तुम अल्लह और उसके रसूल की फर्मा बरदारी करोगे तो अल्लह तुम्हारे आमाल में से कुछ कमी नहीं करेगा बेशक अल्लह बखशने वाला है महरबान है मुमिन तो वो हैं जो अल्लह और उसके रसूल सल्ललह अलिह वालिह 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 सल्म पर इमान लाए फिर शक में नपड़े और उन्हों ने अल्लह की राह में अपने मालों और अपनी जानों से जहाद किया यही लोग इमान के सच्चे हैं इन से कहो क्या तुम अल्लह को अपनी दीनदारी जहताते हो और अल्लह तु आसमानों और जमीन की सब चीजों से वाकिफ है और अल्लह हर चीज को खूब जानता है यह लोग तुम पर एहसान रखते हैं कि मसल्मान हो गए है कह दो कि अपने मुसल्मान होने का मुझ पर एहसान न रखो बलके अल्ला तुम पर एहसान रखता है कि उसने तुमें इमान का रस्ता दिखाया बशर्ते कि तुम सच्चे मुसल्मान हो बेशक अल्ला आस्मानों और जमीन की पोशीदा बातों को जानता है और जो कुछ तुम करते हो उसे देखता है शुरू अल्लह का नाम लेकर जो बड़ा महरबान नहायत रह्म वाला है ओफ पुरान मजीद की कसम के तुम पैगंबर हो असल बात ये है के इन लोगों ने ताज़्जब किया के इनी में से एक खबरदार करने वाला इनके पास आया तो काफिर कहने लगे कि ये बात तो बड़ी अजीव है भला जब हम मर गए और मिट्टी हो गए तो फिर जिन्दा होंगे ये जिन्दा होना आकल से बईद है इनके जिसमों को जमीन जितना खा खा कर कम करती जाती है हम को मालूम है और हमारे पास तहरीरी यादाश्ट भी है बलके अजीब बात ये है कि जब इनके पास दीन हक आ पहुँचा तो इन्होंने उसको जूट समझा सो ये एक उलजी हुई बात में पड़े है क्या इन्होंने अपने उपर आसमान की तरफ निगा नहीं की कि हमने उसको कैसे बनाया और सजाया और इसमें कोई शिगाफ तक नहीं और जमीन को देखो इसे हमने पहलाया और इसमें पहार रग दिये और इसमें हर तरह की खुशनुमा चीजें उगाईं ताके रुजू लाने वाले बन्दे हिदायत और नसीहत हासल करें और हमने आसमान से बरकत वाला पानी उतारा और उससे वाग उगाए और खेती का अनाज और लंबे लंबे खजूर के दरख जिनका गाभात तेह बते होता है ये सब कुछ बंदों को रोजी देने के लिए किया है और इस पानी से हमने मुर्दा जमीन को जिन्दा किया बस इसी तरह कियामत के रोज निकल पड़ना है इन से पहले नूख की कौम और कुएं वाले और समूद वाले लोग जुटला चुके हैं और आद और फिरौन और लूट के भाई और बंद के रहने वाले और तुबबा की कौम गरज हर एक ने पैगंबरों को जुटलाया तो हमारी धमकी भी पूरी होकर रही तो क्या हम पहली बार पैदा करके ठाग गए नहीं बलके ये असर नौ पैदा करने के बारे में शक में पड़े हुए हैं और हमी ने इनसान को पैदा किया है और जो ख्यालात उसके दिल में गुजरते हैं हम उनको जानते हैं और हम तो रग जान से भी जादा उसके करीब हैं जब वो कोई काम करता है तो दो लिखने वाले जो दाएं बाएं बैठे हैं लिख लेती हैं कोई बात उसकी जबान पर नहीं आती मगर एक निगेवान उसके पास लिख लेने को तयार रहता है और मौत की बेहोशी हकीकत खोलने को तारी हो गई एए इनसान यही वो हालत है जिससे तू भागता था और सूर फूंका जाएगा यही अजाब की धमकी का दिन है और हर शक्स हमारे सामने इस हाल में आएगा कि एक फरिष्टा उसके साथ हांकने वाला होगा और एक उसके आमाल की गवाही दिन वाला यह वो दिन है कि इससे तू गाफल हो रहा था अब हमने तुझ पर से परदा उठा दिया तो आज तेरी निगाह तेज है और उसका हमनशी फरिष्टा कहेगा कि यह आमाल नामा मेरे पास तयार है हुक्म होगा कि हर सरकश नाशुक्रे को दोजख में डाल दो जो माल में बुखल करने वाला हच से बढ़ने वाला शुबे निकालने वाला था जिसने ल्ला के साथ और माबूद मुकर्र कर रखे थे तो उसको सक्त अजाब में डाल दो उसका साथ ही शैतान कहेगा कैये हमारे परवर्दिगार मैंने इसको गुम्रा नहीं किया था बलके ये आप ही रस्ते से दूर भटका हुआ था अल्ला कहेगा कि मेरे हुज़ूर में रदो कद न करो मैं तुम्हारे पास पहले ही अजाब की वईद भेच चुका था मेरे हाँ बात बदला नहीं करती और मैं बंदों पर जल्म करने वाला नहीं उस दिन हम दोज़ख से पूछेंगे कि क्या तू भर गई वो कहेगी कि कुछ और भी है और बहिष्ट परहिजगारों के करीब कर दी जाएगी कि उन से मुतलब दूर नहोगी यही वो चीज़ है जिसका तुम से वादा किया जाता था यानि हर रुजू लाने वाले हिफाज़त करने वाले से जो रहमान से बिन देखे डरता रहा और रुजू करने वाला दिल लेकर आया उसमें सलामती के साथ दाखिल हो जाओ यह हमेशा रहने का दिन है वहाँ जो चाहेंगे उन के लिए हाजर होगा और हमारे हाँ और भी बहुत कुछ है और हमने उन से पहले कई उमते हलाक कर डाली वो लोग इन से कुवत में कहीं बढ़ कर थे फिर वो शेहरों में गश्ट करने लगे क्या कहीं भागने की जगा है जो शक्स दिले आगा रखता है या दिल से मतवज्जे होकर सुनता है उसके लिए इसमें नसीहत है और हमने आसमानों और जमीन को और जो मखलुकात इन में है सब को छेह दिन में बना दिया और हमको जरवी ठकन नहीं हुई तो जो कुछ ये कुफार बगते हैं उस पर सबर करो और आफतात के तुलु होने से पहले और उसके गुरूब होने से पहले अपने परवर्दिगार की तारीफ के साथ तस्वीख करते रहो और रात के बाज अवकात में भी और नमास के बाद भी उसी के नाम की तस्वीख किया करो और सुनो जिस दिन पकारने वाला नस्दीक की जग़ से पकारेगा जिस दिन लोग एक जोर की आवाज यकीनां सुन लेंगे वोही निकल पढ़ने का दिन होगा हमी तो जिन्दा करते हैं और हमी मारते हैं और हमारे ही पास लोट कर आना है उस दिन जमीन उन पर से फट जाएगी और वो जटपट निकल खड़े होंगे इस तरह से जमा करना हमें आसान है ये लोग जो कुछ कहते हैं हमें खुब मालूम है और तुम इन पर जबरदस्ती करने वाले नहीं हो पस जो मेरे अज़ाब की धमकी से डरे उसको गुरान के जरीए नसीहत करते रहो शुरू अल्लह का नाम लेकर जो बडा मेहरबान नहायत रहमभाला है बखेरने वाली होआउं की गिसम जो ओडाकर बखेर देती हैं फिर पानी का बोज उठाती हैं फिर आहिस्ता आहिस्ता चलती हैं फिर उस चीज़ को यानि बारिश को तक्सीम करती हैं कि जो वादा तुम से किया जाता है वो यकीनन सच्चा है और इनसाफ का दिन जरूर वाकि होगा और आस्मान की कसम जिसमे कई रस्ते हैं कि ऐ एहल मक्का तुमें एक अख्तिलाफ वाली बात में पड़े हुए हो उस से यानि अकीदा आखिरत से वही फिरता है जो अल्लह की तरफ से फेरा जाए अटकल दोड़ाने वाले हलाक हों जो बेखवरी में भूले हुए हैं पूछते हैं कि जज़ा का दिन कब होगा वो दिन होगा जब उनको आग में अजाब दिया जाएगा अब अपनी शरारत का मज़ा चको ये वही है जिसके लिए तुम जल्दी मचाया करते थे बेशक परहिजगार बहिष्टों और चश्मों में होंगे और जो जो नेमते उनका परवर्दगार उन्हें देता होगा उन्हें ले रहे होंगे बेशक वो इससे पहले नेकियां करते थे रात के थोड़े से हिस्से में सोते थे और सुब के अवकात में बखशिश मागा करते थे और उनके माल में मांगने वालों और नमांगने वालों दोनों का हक होता है और यकीन करने वालों के लिए زمین میں بہت سی نشانیاں ہیں اور خود تمہاری جانوں میں تو کیا تم دیکھتے نہیں اور تمہارا رزق اور جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے آسمان میں ہے تو آسمان اور زمین کے مالک کی قسم یہ اسی طرح قابل یقین ہے جس طرح تم بات کرتے ہو اے نبی کیا تمہارے پاس ابراہیم کے معزز مہمانوں کی خبر پہنچی ہے جب وہ ان کے پاس آئے تو سلام کہا انہوں نے بھی جواب میں سلام کہا دیکھا تو ایسے لوگ کہ نہ جان نہ پہچان پھر وہ اپنے گھر جا کر ایک بھنا ہوا موٹا بچڑا لائے اور کھانے کے لیے ان کے آگے رکھ دیا کہنے لگے کہ آپ تناول کیوں نہیں فرماتے اور ان سے خوف محسوس کیا انہوں نے کہا کہ خوف نہ کیجے اور ان کو ایک دانشمند لڑکے کی بشارت سنائی تو ابراہیم کی بیوی چلاتی آئیں اور اپنا مو پیٹ کر کہنے لگیں کہ ایک تو میں بڑھیا اوپر سے بانج انہوں نے کہا تمہارے پروردگار نے یوں ہی فرمایا ہے وہ بے شک صاحبِ حکمت ہے خبردار ہے سچ میں کتنا ہی اچھا لگا سننے میں اسے بتا رکھا کہ کسی سے گھن نہ کرو کہ کی بار تم ایسا کرو گے تو تمہارے بھائی کے گوست تمہیں کھانا پڑے گا اس لئے کسی سے گھن نہ کرو اور جو بھی آسمان اور جمین کس نے بنائے جو جمین کو پھیلا دیا جمین میں پہاڑ رکھ دیا پیڑ پودھے رکھ دیئے اور جو آسمان سے برکت کا پانی برستا ہے وہ برکت کے پانی کی وجہ سے جمین کھلی کھلی رہتی ہے اور برکت کے پانی کی وجہ سے جمین میں سب جیاں فول فل سب اکتے جس کی وجہ سے لوگ اپنا کام کرتے اور بزنس کرتے اس کو بیچتے جس سے ان کا روجی چلتا اور اپنا پیٹ بھی بھرتے اور برے کام مت کرو برنا تمہیں تو جک ملے جائے جائے گا اس ٹائم تم سے سوال پوچھے جائیں گے تمہارے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا اس نے بتا رکھا ہے جو اللہ کی راستے پہ ایمان لائیا جو نے ایک راستے پہ چلا اور تو نے اوپر تب جنت ملے جائے جائے گا اس کو نہروں کے پاس رہیں گے پھل کھائیں گے سہیت کی ندیہ ہوگی اور جس نے کفر کی اللہ کی راستے پہ نہیں چلا اور ہمیں بھر سب کو بھٹکانے کی کوشش اس کو لئے دو جگ تیار کیا جائے گا اور جنہوں نے ایمان لائیا جن کے اندر ایمان لائیا اللہ ان کی راہ میں ان کے راستے اچھے بنائے گا اور جنہوں نے ایمان نہیں لائے ان کی راہ میں اللہ ان کا ساتھ نہیں دیں گے جنہوں نے کتاب کو مان کے بھی تھکرا دیا تو پروالہ بھی اس کی گناہوں کی سجا دیں گے بہت اچھے طریقے سے بہت اچھا بتا رکھا ہے تو آپ لوگ بتانا کہ آپ لوگ کی ویڈیو کیسا لگا آپ لوگ کمنٹ کر کے ضرور بتانا اور آپ لوگ میرے چینل پر نیو ہیں تو آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب لائک شیئر کرنا مت بھولنا بیل آئیکن پر کلیک کر دینا جس سے آنے والی ساری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اسی طرح آپ لوگ اپنا پیار اور سپورٹ میرے چینل پر بنایا رکھنا جیسے آپ نے سورو سے سپورٹ کیا ویسے آگے بھی سپورٹ کرتے رہے گا تو پھر ملتے ہیں پھر ملتے ہیں